हाय एवरीवन, मैं हूँ सावित्री और आप देख रहे हैं RadhaKi RasoibysjS। तो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ बेसन की बहुत ही मज़ेदार सब्जी की रेसिपी जो बिना टमाटर की बनेगी। तो फ्रेंड्स, रेसिपी शुरू करने से पहले आप सभी को राधे राधे। तो आइए रेसिपी शुरू करते हैं मेरे तरीके से। तो फ्रेंड्स, besan ki sabji बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ बेसन का डो तैयार कर लेंगे। तो एक कप बेसन लेंगे, इसमें स्वादानुसार नमक, आधा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच गरम मसाला, एक चौथाई छोटी चम्मच जीरा पाउडर है। ये भुना जीरा पाउडर है फ्रेंड्स। अगर आपके पास भुना जीरा पाउडर नहीं है तो कच्चा भी ले सकते हैं। और यहाँ पे चार से पाँच चम्मच दही डालेंगे। इससे जो डो बनेगा या बेसन वाली गोली बनेगी थोड़ी सॉफ्ट बनेगी। एक चम्मच तेल डालकर इसका मोयन लगा देंगे अच्छी तरह से। पहले सारे सूखे चीज़ को मिला लेंगे ताकि सारे चीज़ बेसन के कोने-कोने में मिल जाए। अब इसको थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक डो तैयार करेंगे। और पानी ध्यान रहे थोड़ा-थोड़ा ही डालना है, एक ही बार नहीं डालना है। और इसका थोड़ा सॉफ्ट डो तैयार करना है। तो यहाँ पे डो तैयार हो चुका है, आप देख सकते हैं। थोड़ा सा इसको सॉफ्ट बनाना है, रोटी से सॉफ्ट डो बनाना है, बहुत हार्ड डो नहीं बनाना है, नहीं तो आपकी जो गोली बनेगी इसकी वो हार्ड हो जाएगी। तो जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे फ्रेंड्स एक कप दही लिए हुए हैं, इसमें मसाले तैयार करेंगे। तो डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर है, आधा चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच भुना जीरा पाउडर है। सारे चीज़ को अच्छी तरह से इसमें मिला देंगे। इसमें आधा चम्मच वहीं भुना जीरा पाउडर डाले हैं, रेगुलर चम्मच से ही लिए हैं। तो यहाँ पे दही वाला मसाला बनकर तैयार है। आप देख सकते हैं कि अच्छे से इसमें सारे मसाले मिल चुके हैं। और बेसन वाला जो डो है उसके छोटे-छोटे टुकड़े लेंगे और ऐसे हाथ पे गोली जैसा बना देंगे। तो आज मैं बेसन की गोली सब्जी बना रही हूँ, तो गोले जैसा बना रही हूँ। आप स्क्वायर शेप भी, कोई भी शेप दे सकते हैं इसको। तो ऐसे ही सारे गोले को बनाकर तैयार कर लेंगे। देख सकते हैं एकदम स्मूथ गोला बना हुआ है। तो सारे गोले बनकर तैयार हो गए हैं। अब यहाँ पे एक पैन रखेंगे, उसमें दो से तीन चम्मच इसमें तेल डालेंगे। ये सरसों का तेल है, मैं सरसों के तेल में बना रही हूँ। आपको जो तेल खाना पसंद हो उसमें सब्जी को बना सकते हैं। आधा चम्मच जीरा डाले हैं, तीन से चार पिंच हींग है। मेरी स्ट्रॉन्ग हींग नहीं है, आपकी हींग अगर स्ट्रॉन्ग फ्लेवर की हो तो एक पिंच से ज़्यादा न डालें। दो प्याज है, इसको मीडियम काट लिए हैं।
मीडियम साइज़ की प्याज है, बारीक काट लिए हैं, बारीक बारीक। आप इसको चाहें तो कद्दूकस भी कर सकते थे। अब यहाँ पे डालेंगे एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। ये कलर के लिए है, ये तीखी नहीं होती है। एक चम्मच अदरक, एक चम्मच लहसुन है, जिसको कद्दूकस कर ली हूँ। आप चाहें तो अदरक और लहसुन का पेस्ट भी यहाँ पे डाल सकते हैं। प्याज को और अदरक लहसुन को थोड़ा सा भुनेंगे ताकि इसका कच्चापन दूर हो जाए और प्याज थोड़ा गोल्डन ब्राउन हो जाए, तब तक इसको भुनेंगे। मीडियम फ्लेम पे ही भुनना है, हाई फ्लेम पे सारे चीज़ जल जाएँगे। अब दही वाला मसाला इसमें ऐड करेंगे और इसको लगातार चलाते रहेंगे, नहीं तो दही फट जाएगी। तो इस स्टेज पर या तो आप गैस का फ्लेम एकदम लो रखें या तो एकदम हाई रखें और लगातार चलाते हुए ही इसको पकाना है। तो जैसा कि देख सकते हैं कि दही और मसाले सारे मिल चुके हैं। अब इसको ढक करके, इसमें बॉईल आ चुका है तो ढक करके तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पे मसाले को पकने देंगे ताकि मसाले अच्छी तरह से पक जाएं और तेल सेपरेट हो जाए। तो जैसा कि फ्रेंड्स देख सकते हैं कि मसाले अच्छी तरह से भुन गए हैं और तेल भी सेपरेट हो चुका है। इसका मतलब कि मसाले बहुत अच्छी तरह से भुन चुके हैं। थोड़ा इसको चला देंगे। आप देख सकते हैं इसका कलर बहुत ही प्यारा आया हुआ है फ्रेंड्स। इसमें डालेंगे एक कप के लगभग पानी डालेंगे और एक गर्म पानी है तो आप कोशिश करें कि गर्म पानी ही ऐड करें यहाँ पे। स्वादानुसार नमक, नमक ध्यान से डालना है क्योंकि बेसन में भी नमक डाले हैं, तो बस जो भी मसाले पानी है बस इसके हिसाब से ही डालना है नमक। एक चम्मच कसूरी मेथी है, तवे पर सेक करके इसको हाथों पर क्रश करके थोड़ा सा डालेंगे, इससे सब्जी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। कसूरी मेथी आपके पास हो तो ज़रूर इसको ऐड करें। और बेसन वाली गोली जो है एक एक करके इस ग्रेवी में डाल देंगे, खौलती हुई ग्रेवी में एक एक करके डालेंगे। फ्रेंड्स इसकी सब्ज़ी बहुत ही स्वादिष्ट लगती है, तो आप ज़रूर ट्राई करना। और फ्रेंड्स मेरी आज की रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो सारे गोली को ऐसे ही डाल देंगे। ग्रेवी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, पतली गाढ़ी जैसी आपको खाना पसंद है, ये चॉइस आपकी है। इसको अभी ज़्यादा टच नहीं करेंगे, इसी ग्रेवी में पकने देंगे। और जैसे जैसे देख सकते हैं कि पक रही है गोली, बॉल जो भी कर सकते हैं ऊपर तैर रही है।
तो अभी हाई फ्लेम ही रखे हैं, लेकिन इसके बाद ढक करके मीडियम फ्लेम करके तीन से चार मिनट तक फिर वापस से इसको पकाएंगे। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं कि पाँच मिनट हो गए हैं और गोली सारी तैर कर ऊपर आ गई है, अच्छे से पक चुकी है। तो यहाँ पे बारीक कटा हुआ धनिया डाल देंगे थोड़ा सा। और सब्जी का कलर देख सकते हैं, बहुत ही प्यारा कलर आया हुआ है। और आपको यकीन नहीं होगा फ्रेंड्स कि बिना टमाटर की ऐसी सब्जी बन सकती है। और ग्रेवी देख सकते हैं कि कितनी लजीज बनी हुई है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। ये सब्ज़ी बहुत ही स्वादिष्ट बनी थी। तो यहाँ पे अब गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और ले चलते हैं सर्व करने। तो फ्रेंड्स देखिए कितनी प्यारी सब्ज़ी बनी हुई है, बहुत ही देखने में भी प्यारी, टेस्ट में तो एक्सीलेंट है। इसको आप बनाएंगे तभी आपको यकीन होगा, क्योंकि इस टाइम टमाटर बहुत महंगे मिल रहे हैं और सब्जियां भी। तो घर में अगर बेसन पड़ा हो तो बिना टमाटर के इस सब्ज़ी को ज़रूर आप ट्राई करें। तो लीजिए फ्रेंड्स, बेसन की मज़ेदार सब्ज़ी बनकर तैयार है। आप भी इसे ज़रूर ट्राई करिएगा और इसे रोटी, नान, पराठा किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। ये सब्ज़ी चावल के साथ भी बहुत स्वादिष्ट लगती है। और फ्रेंड्स कमेंट करके बताइएगा कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी। इसके बाद आपको कौन सी रेसिपी चाहिए कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपके एक कमेंट से मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है। तो मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।